Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number 22 for class seventh, विषय हिंदी है और ये worksheet आपके लिए फिफ्थ अक्टूबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है बच्चों, उसमें हम रक्त और हमारा शरीर इस पाठ के बारे में पढ़ेंगे जो आपकी पाठ्य पुस्तक वसंत भाग थ्री का पाठ है। सो worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो प्यारे बच्चों, क्या आप जानते हैं कि रक्त का हमारे शरीर में क्या कार्य होता है? ठीक है, तो सभी बच्चे जानते हैं ना कि हमारे शरीर में रक्त जो है वो बहुत ज़रूरी होता है। उसमें कौन-कौन से तत्व विद्यमान होते हैं, उनकी क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। तो चलिए हम अपनी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग थ्री के एक पाठ रक्त और हमारा शरीर को पढ़कर अपने इन प्रश्नों के उत्तर ढूंढने का प्रयास करते हैं। इसी क्रम में आज हम पाठ के इस अंश को पढ़कर रक्त और अपने शरीर के बारे में अपनी समझ को बढ़ाते हैं। तो इसके बारे में पढ़कर हमें पता चलेगा कि रक्त जो है वो हमारे शरीर में क्यों ज़रूरी है और साथ ही रक्त में अगर कोई कमी होती है तो किस तरह हमें दूसरी बीमारियों का भी पता चलता है। और आप बच्चों को ये बहुत अच्छे से पता है कि अगर घर में कोई बीमार हो जाता है तो ब्लड टेस्ट कराया जाता है ताकि बीमारी का पता लगे। ठीक है, तो देखिए क्या दिया गया है, दिव्या जो है वो अनिल की छोटी बहन है। ठीक है, या तो वह यूं तो वह शुरू से ही कमज़ोर है, लेकिन इधर कुछ दिनों से उसे हर समय थकान महसूस होती रहती है। ठीक है, तो यानी वो बहुत जल्दी जल्दी जो है थक जाती है। कई बार हमारे साथ भी ऐसा होता है, अगर हमारे शरीर में कोई कमी है तो हम भी बहुत जल्दी जल्दी थक जाते हैं। मन किसी काम में नहीं लगता, भूख भी पहले से उसकी कम हो गई है। यानी दिव्या जो है वो कहीं ना कहीं उसके शरीर में कुछ कमी है जिसके कारण उससे भूख भी नहीं लगती, उसका काम में मन भी नहीं लगता और उसे थकान भी बहुत जल्दी हो जाती है। अस्पताल में उसे डॉक्टर ने देखा तो कहा, लगता है दिव्या के शरीर में रक्त की कमी हो गई है। ठीक है, तो उसके शरीर में किसकी कमी हो गई है? रक्त की कमी हो गई है, यानी उसने भूख नहीं लगी है, उसका खान पान ठीक नहीं है। जांच कराकर देखते हैं, तो डॉक्टर उसे जांच कराने की सलाह देता है। यह कहकर उन्होंने दिव्या को रक्त की जांच के लिए पास के एक कमरे में भेज दिया। तो डॉक्टर ने क्या किया, रक्त की जो है टेस्ट कराने के लिए उसको कमरे में जो है एक पास के कमरे में भेज दिया। वहाँ अनिल को अपनी ही जान पहचान की डॉक्टर दीदी दिखाई दी। डॉक्टर दीदी ने कहा, कहो अनिल, कैसे आना हुआ? अनिल ने बताया कि डॉक्टर ने दिव्या को खून की जांच के लिए आपके पास भेजा है। इतना सुनते ही डॉक्टर दीदी ने दिव्या की उंगली से रक्त की कुछ बूंदें एक छोटी सी शीशी में डाल दी और स्लाइड पर लगा दी। तो बच्चों, आपने भी ज़रूर देखा होगा कि किस तरह से रक्त की जांच करते हैं। उसमें एक छोटी सी जो है क्या लेते हैं, नीडल से रक्त निकाल लेते हैं या सीधा जो है नीडल लगा के और जो स्लाइड होती है ना उसके ऊपर रक्त को डाल लेते हैं। इतना सुनते ही डॉक्टर दीदी ने जो है वो क्या किया, छोटी सी शीशी में कुछ बूंदें ले ली। फिर अनिल से बोली, अनिल तुम कल जो है अस्पताल से रिपोर्ट ले जाना, ठीक है, और उसको कल आने के लिए बोल दिया। अब आपको यहाँ पर बच्चों देखो, आपको यहाँ पर पांच जो है प्रश्न दिए गए हैं और लास्ट में एक गतिविधि टाइप में भी है, ठीक है। अस्पताल की किसी आंखों देखी घटना का वर्णन आपको करना है। तो इस तरह से पांच क्वेश्चन दिए गए हैं जिनके आंसर हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सो बच्चों, पहला जो प्रश्न है, दिव्या के शरीर में खून की कमी क्यों हुई होगी? तो बताइए कि दिव्या के शरीर में क्यों, आपको क्या लगता है कि उसके शरीर में खून की कमी क्यों होगी? तो दिव्या के शरीर में खून की कमी इसलिए हुई होगी क्योंकि वह शायद पौष्टिक खाना कम खाती होगी, जिसकी वजह से शरीर में रक्त की कमी हो गई है। यानी वो जो खाना खाती है वो तो बहुत पहले ही बताया गया ना कि वो कम खाना खाती है। दूसरा जो भी खाती होगी वो शायद उसके लिए जो है पौष्टिक आहार नहीं है, जिसके कारण उसके शरीर में कमी हो गई है। प्रश्न दो है, आपको किन किन कार्यों के करने से शरीर में थकान होती है? ठीक है, तो कौन कौन से जैसे कुछ काम होते हैं ना जिनसे हमें थकान हो जाती है। हमें ज़्यादा लंबे समय तक कार्य करने से थकान महसूस होती है, जैसे लंबे समय तक भागते रहना, बहुत भारी चीज़ों को उठाना आदि। तो इस तरह के उदाहरण आप इसमें लिख सकते हो। तीसरा क्वेश्चन है, खून की जांच से कौन कौन से रोगों का पता लगाया जाता है? तो बच्चों, खून की जांच से वजन घटने, खून की कमी, इन्फेक्शन आदि कई रोगों का पता लगाया जा सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप कॉमा लगा लेंगे, वजन घटने, खून की कमी, इन्फेक्शन आदि कई रोगों का पता लगाया जा सकता है। प्रश्न चार है, यदि आपको किसी मरीज का हालचाल पूछना पड़े तो आप उनसे क्या-क्या बातें करेंगे? जैसे आप कैसा महसूस कर रहे हो। तो आ, अगर कोई भी मरीज है तो उसका हालचाल पूछना पड़े तो हम यही पूछते हैं ना, कैसा महसूस हो रहा है, थकावट है या कमजोरी हो रही है। ठीक है, तो ये सारी बातें हम उससे पूछते हैं। प्रश्न पाँच है, अस्पताल की किसी आंखों देखी घटना का वर्णन करो। तो आपको कोई भी घटना जो है जो आपने अस्पताल में देखी हो वो घटना आप बता सकते हो। तो अपना अनुभव यहाँ पर आपको शेयर करना है। एक बार मैं दवाई लेने अस्पताल गया हुआ था, तभी मैंने देखा कि एक गाड़ी ने एक व्यक्ति को बहुत ज़ोर से टक्कर मारी थी और उस व्यक्ति के सिर से बहुत खून बह रहा था और उसको इमरजेंसी वार्ड में लेकर जा रहे थे। ठीक है, तो ये जो है ऐसी घटना आपकी कोई भी अस्पताल की हो सकती है। तो ये थी प्यारे बच्चों आपकी आज की हिंदी की worksheet. I hope सभी बच्चों को ये क्लियर है। कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, bye bye.